हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेरणा और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का digital platform India news live. आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूं बिग बॉस की चटपटी खबर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि बिग बॉस के बीते एपिसोड में जो हुआ वो काफ़ी हंगामेदार था। वो पूरा हफ्ता काफ़ी हंगामे वाला रहा और जो रुबीना दिलाइक है उनकी लड़ाई कहीं पर राखी सावंत से हुई तो कहीं देबोलीना से हुई। इसके बाद जो सलमान खान है वो भी काफ़ी भड़क उठे और उन्होंने कंटेस्टेंट्स की क्लास लेनी शुरू कर दी। अब इसके बाद हम आगे बता दें कि जो बातें उठ रही थी कि ये जो हफ्ता है वो फैमिली वीक है और इसमें कोई बेघर नहीं होगा, तो हम आपको आगे बताते चलें कि इस हफ्ते भी एक व्यक्ति है जो बेघर होगा। दरअसल एक लिस्ट जारी हुई थी, एक नॉमिनेशन लिस्ट थी जिसमें ऐसे लोग थे जिन्हें घर से बेघर होने की बात हो रही थी। उसमें अली गोनी, अर्शी खान, रुबीना दिलाइक, अभिनव शुक्ला और निक्की तम्बोली थे। इसके बाद हम आगे बता दें कि सूत्रों के हवाले से ये खबर आई है कि जो अर्शी खान है उन्हें घर से बेघर होना पड़ेगा। दरअसल दर्शकों से मिले कम वोट और कम प्यारों की वजह से ये निर्णय लिया गया है। अब देखना ये होगा कि क्या अर्शी खान बाहर होती हैं। इसके बाद हम आगे बता दें कि घर का एक ऐसा कंटेस्टेंट है जो अर्शी खान के बाहर होने से काफी खुश होगा, वो है राहुल वैद्य। इसका रीजन ये है कि राहुल वैद्य के जो दोस्त हैं अली गोनी, वो सेफ हो जाएंगे और उनका अर्शी खान से पीछा भी छूट जाएगा। इसके बाद हम आपको आगे बताते चले कि कलर्स टीवी का एक प्रोमो भी रिलीज हुआ है जिसकी जानकारी हम आपको बिग बॉस की अगली वीडियो में देंगे। आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही। आप क्या कुछ सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।